बरेली के बित्री चैनपुर्थाना चेत्र में एक प्रेमी जोडे ने वीडियो वायरल कर पुलिस से गुहार लगाते हुए कहा कि उनको धरम के आधार पर ना देखा जाए बलकि इंसानियत के आधार पर देखकर उनका फैसला किया जाए मेरा नाम रविंदर है नाम शखाना है और हम दोनों एक ढूसरी को पसंद करते हैं तो यह कल अपने घर से बिन बताया घरे भर पे बुरहां बोले कल घर से निकल आई थी तो यह मेरे पास आ गए है और यह बोल रहे हैं कि हमें साथ ही करनी है तो मैंने जो भी मुझे अच्छा लगा जो भी मुझे परोसर अच्छा लगा मैंगा थाने चल रहे हैं तो हम थाना इन-ार्ज विथ्री चैणपुर के पास जा रहे हैं से हमरे मामले को धर्म के आधार पर न देखा जाए। घर से भागे एक ही रहने वाले अलग-अलग समुधाइक के प्रेमी जोडे ने सुरक्षा की मांग की है। वहीं वीडियो वाइरल करने के बाद प्रेमी जोडा थाने में पहुँच गया जहां लड़की के घरवालों ने कारवाई की बात ना कहते हुए उसको प्रेमी के साथ जाने की इजाज़त दे दी लड़की मुस्लिम जबकि लड़का हिंदू परिवार से है मेरा नाम रबिंदर है इनका नाम सहाना है और ये हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं तो ये कल अपने घर से बिनबताये गरे, घर待 बिन बोले कल घर से निकल आई थी, तो हम मेरे बोल रही है कि हमें साथी तुमसे ही करनी हैं तो मैंने जो भी मुझे अच्छा लगा, ज और इसन पी महोडय से हम रिकोष्ट करना चाहते हैं कि हमारे मामले को धर्म के आधार पर ना देखा जाए हमें इंसानियत के आधार पर देखा जाए और इंसानियत के ही आधार पर हमारा का फैस्ट किया जाय किर्प्या हमाना सयोग करें guitare this of all inna अ ध्याश्क झी गठी को पूरी धिव्ञटना की देने जा रहा है और इनके घर वाले कल से हम लोगों को ढूंध रहे हैं जो भी दूद रहे हैं तो लोग मार ढने के लिए ही धूंद रहे हैं दून लोगों को तो हमारी जान को खत्रा है इसलिए ये भी है और अभी जाकर हाजिर हो रहे हैं तो तो कि किर्पिया कर रजेग ई हमारा हमênतट स्व circa को समय करीद दो बजे कि शहाना पुत्री बदाम भख्ष योंग रबिंद्र पुत्र स्वग्य क्रिश्न पाग थाना बिथरी चैनपूर आ रहा है इन दोनों के दोरा बताया गया कि अपनी मर्जी से साधी काने चाहते हैं और दोनों वालिग है उप सुचना पर थाना बिथर कि शहाना की उमर करीव 20 वर्स है और यह बालिग है अपनी मर्जी की मालिग है और यह जहां साधी करने चाह है वहां साधी कर सकती हमें इसे कोई अपती नहीं है हम इसे कोई करवाई नहीं चाहते हैं और भुष में हमें इसे कोई लेना देना नहीं है उधर दूसरे पक्ष फिलहाल दोनों के परिजनों ने किसी भी तरह की कारवाई से इनकार कर दिया है टाइम 24 न्यूज के लिए बरेली से सुनील सकसेना की रिपोर्ट परिजनल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले